चलिए दोस्तों, Corel Draw की इस सीरीज़ में हम आगे पढ़ने वाले हैं टूल बॉक्स के अंतर्गत अगला टूल जिसका नाम है Pick Tool. और Pick Tool जो है काफ़ी इंपॉर्टेंट है। जैसे कि आप देख पा रहे हैं यहाँ पे टूल बॉक्स में मैंने आपको टूल बॉक्स के बारे में बेसिक चीज़ें बताया था। देखिए टूल बॉक्स जो होता है यहाँ पे विभिन्न कंट्रोल्स होते हैं जिनके थ्रू हम जो है कोई भी डिज़ाइन को पूरा कर पाते हैं। तो टूल बॉक्स में आपको जो टूल्स दिख रहा है उसके राइट साइड में बॉटम पे देखिए एक छोटी सी एरो दिखी है, आपको ये एरो देखने को मिलेगी। एरो को बोलते हैं फ्लाई आउट, और फ्लाई आउट पर जैसे क्लिक करें उसके अंदर कुछ और टूल्स दिखने को मिलते हैं। तो हर एक टूल्स में आप देखोगे तो आपको एक से ज़्यादा जो है टूल्स यहाँ पर देखने को मिलेंगे। तो पहला जो टूल है Pick Tool, उसके अंतर्गत जाएंगे तो Pick Tool है, फ्री हैंड टूल है, Free Hand Pick Tool और फ्री ट्रांसफॉर्म है। ज़्यादातर तो यूज़ आता है Pick Tool, तो हम सबसे पहले यूज़ करना देखते हैं Pick Tool का। तो जैसे हमने Pick Tool सेलेक्ट करे, अब आप देखिए यहाँ पे आपके पास जो है कुछ शेप बने हुए हैं। जैसे मान लो रेक्टेंगल बना है, ओवल यानी इलिप्स बना हुआ है, पॉलीगॉन बना है, ठीक है। तो यहाँ पे इन शेप को इस Pick Tool से क्या यूज़ करते हैं, तो सबसे पहले तो आप इसको देखिए ऐसे बड़ा कर लीजिए। जैसे हमने Pick Tool को क्लिक करके इस पर क्लिक किया तो ये सेलेक्ट हो गया। तो पहला काम क्या हो गया, किसी भी कंट्रोल या किसी भी ऑब्जेक्ट को Pick Tool के माध्यम से हम सेलेक्ट कर सकते हैं। दूसरा, इसको इधर उधर मूव भी करा सकते हैं Pick Tool के माध्यम से। फिर उसके बाद आप देखिए यहाँ कॉर्नर पर जाओगे, जो कॉर्नर पर दिख रहा है नोट वगैरह, इस नोट को अगर पकड़ कर खींचोगे, जैसे इस पकड़ कर खींचते हो तो देखिए साइज़ जो है छोटा बड़ा होता है। कोई भी कंट्रोल का साइज़ छोटा बड़ा करना है तो हम किसके थ्रू कर रहे हैं, Pick Tool के थ्रू। नेक्स्ट जो आपको देखने को मिलेगा, आप देखिए ये जो मिड पॉइंट है, मिड पॉइंट में भी आप ऐसे करोगे तो देखिए हाइट मतलब जो उसका ऊंचाई है वो भी कम होगी, और अगर आप लेफ्ट साइड या राइट साइड से इस प्रकार करोगे तो विड्थ आपकी कम ज़्यादा होगी। तो ये तो बात हो गई किसकी, आपको देखने को मिलेगा सेलेक्ट करे, मूव करे और साइज छोटा बड़ा करे। उसके बाद जब एक बार क्लिक करते तो इस प्रकार के नोड आते हैं। जब आप दोबारा क्लिक करोगे तो देखिए नोड के जो है लुक चेंज हो चुका है। ये लुक जो है चेंज हुआ है, तो इससे क्या काम होता है, तो पहला तो आप देखिए कॉर्नर पे राउंड शेप दिख रहा है, देखिए राउंड, तो इस राउंड को अगर पकड़कर इधर उधर करोगे तो देखिए जो शेप है आपका रोटेट होगा। क्या हो रहा है, रोटेट हो रहा है। तो इस प्रकार से आप जो है इसको रोटेट कर सकते हो, ठीक है। आप कोई भी कॉर्नर को पकड़ोगे तो आप रोटेट कर सकते हैं। पर बीच में देखिए एक और आपको नोट दिख रहा है, देखिए इस प्रकार से एरो फॉर्म में आपको यहाँ पे देखने को मिलता है, यहाँ पे और यहाँ पे और यहाँ पे चार। तो अगर आप ऊपर से करते हो तो देखिए जो साइज़ है, मतलब जो उसका शेप है, शेप का जो साइज़ है या फिर लुक है उसको चेंज कर देते हैं। किसके माध्यम से, इस एरो के माध्यम से। इसे बोलते हैं स्क्यू करना, और ये वाला जो कॉर्नर है इसको बोलते हैं रोटेट करना, ठीक है। पहले दो देखे हमने, एक तो सेलेक्ट करना और दूसरा हमने देखे साइज़ को बड़ा छोटा करना, ठीक है। इसके अलावा मूव करना तो कॉमन चीज़ हो गई। तो ये वाले से हम जो है इसको साइज़ को इस प्रकार से छोटा बड़ा ऐसे कर सकते हैं। तो ये तो बात हो गई किसकी, रेक्टेंगल की। हम यहाँ से कलर भी कर लेते हैं तो देखिए इस प्रकार से रेक्टेंगल हो गया। हम अगर चले ओवल में और ओवल को भी हम जो है छोटा बड़ा करना चाहें तो देखिए इसके थ्रू कर सकते हैं। अगर हम इसको ऊपर से भी लुक चेंज करना चाहें तो कर सकते हैं।
इसके अलावा दोबारा क्लिक करोगे देखिए ये आपको देखने को मिलेगा घुमाने को। हालांकि घुमाने का इसमें कोई औचित्य नहीं है क्योंकि जो इलिप्स है वो ऑलरेडी गोल है। आप इस शेप के माध्यम से देखिए इसको जो है आकार में परिवर्तन कर सकते हैं जो स्क्यू है उससे। इसी प्रकार आप जब जाओगे किसमें, पॉलीगॉन में, पॉलीगॉन में भी वही तरीका है, ठीक है। आप इसको भी जो है देखिए इस प्रकार से शेप चेंज कर सकते हैं। तो ये तो बात हो गई किसकी, Pick Tool की। साथ ही आप देखिए Pick Tool से कलर कर सकते हो कोई भी ऑब्जेक्ट को सिलेक्ट करके। साथ ही ऊपर देखिए रोटेट करना है तो रोटेट के लिए परसेंटेज भी दिया है। आप इसको फ्लिप भी कर सकते हैं, देखिए फ्लिप हॉरिजॉन्टल कर सकते हैं, फ्लिप देखिए इस प्रकार से। और अगर आप वर्टिकल करना चाहें तो वर्टिकल भी आप फ्लिप कर सकते हैं। आगे बहुत सारी चीज़ें हम शेप के बारे में देखेंगे तो उसकी दिक्कत नहीं है। इसके अलावा देखिए जब आप इस टूल से इस शेप को सेलेक्ट करोगे तो देखिए इस प्रकार से जो है ये जो है इस प्रकार से जो राउंड कॉर्नर है उसको बनाने की परमिशन भी देता है। जैसे यहाँ देखिए यहाँ पे आपको अगर फाइव दे देते हैं और फाइव देने के बाद हम जो है इसको छोड़ देते हैं तो देखिए कॉर्नर जो है आपके कॉर्नर राउंड हो गया है। देखिए यहाँ पे कॉर्नर को राउंड करने के लिए हमने जो है यहाँ पे राउंड कॉर्नर ऑप्शन का उपयोग करे हैं, जो कि आपको Pick Tool को सेलेक्ट करने के बाद कोई भी शेप को आप सेलेक्ट करते हो तो उसके बाद ये प्रदर्शित होता है। तो हमने देखिए फाइव एम एम दिए तो सभी में आ गया। अगर हम इसको अनलॉक कर देते हैं तो ये एक एक में ला सकते हैं। तो चलिए ये तो बात की बात हो गई। उसके बाद इसकी जो विड्थ है आउटलाइन की, तो वो हम जो है यहाँ से चेंज कर सकते हैं। यहाँ से देखिए अगर आप इसको सेलेक्ट करते हो और इसकी विड्थ को आप टू कर देते हो तो देखिए इसकी जो बॉर्डर विड्थ है वो देखिए यहाँ पे बढ़ चुकी है। अब बॉर्डर विड्थ का कलर बदलना है तो देखिए यहाँ पे हम किसी भी कलर पर राइट क्लिक कर रहे हैं तो एक ऑप्शन डिस्प्ले हो रहा है, ठीक है। अगर हम इसमें जो है सेट आउटलाइन कलर कर देते हैं, सेट आउटलाइन कलर, तो यहाँ पे देखिए आउटलाइन कलर आपका डिस्प्ले हो चुका है, ठीक है। इसको परमानेंट भी हम कर सकते हैं, उसके लिए मैं आगे बताऊँगा। उसके बाद देखिए एरो का स्टाइल आप बदल सकते हैं, डॉट डॉट करना है, सॉलिड करना है, जो भी चीज़ें करना है। उसके बाद आपको ये तो बात हो गई Pick Tool की। अब हम बात करते हैं Pick Tool के अंतर्गत ही एक और टूल है free hand pick tool. Free hand pick tool का काम क्या होता है, जैसे उदाहरण के लिए हम इसको और इसको सेलेक्ट करना चाहते हैं तो हम ऐसे अगर सेलेक्ट करेंगे तो देखिए बीच में ये भी सेलेक्ट हो गया, पर हम चाहते हैं इसको और इसको बस सेलेक्ट करें, या फिर ऐसे हम जो है सेलेक्ट करेंगे तो देखिए ये तो सेलेक्ट हो जाता है। दूसरे में चलते हैं जहाँ हमारे पास में बहुत सारे सेव हैं। मान लो हमारे पास में जैसे हम कलर कर देते हैं इसका कलर और ये येलो वाला, ये वाला कलर, हमको ये वाला टूल मतलब जो ऑब्जेक्ट है और ये वाला ऑब्जेक्ट सेलेक्ट करना यहीं रहते हुए, और ये वाला सेलेक्ट नहीं करना, तो उसके लिए यूज़ क्या होता है हमारा Free Hand Pick Tool. तो हम जाएंगे ऐसे देखिए ड्रैग करेंगे इस प्रकार से, देखिए ऐसे आप जो है इसको ऐसे ड्रैग कर सकते हैं। तो आप ध्यान से देखिए जब आप उठाओगे तो देखिए वही दो शेप उठेंगे जो आपने सेलेक्ट किए हो। इसके साथ ही आप बहुत सारे शेप ऐसे सेलेक्ट कर सकते हैं। देखिए इस प्रकार से ऐसे जो भी आपको करना है ऐसे घुमा घुमा कर जितने को करना है ऐसे और ये सेलेक्ट कर लिए। उसके बाद देखिए आप उठाओगे तो जो शेप आपने सेलेक्ट करे वही शेप आपके यहाँ पर उठेंगे। तो ये एक प्रकार से इसका यूज़ हो जाता है। हालांकि हम यहाँ Pick Tool का उपयोग करके भी ऐसे जो है शिफ्ट का उपयोग करके एक एक करके ऐसे सेलेक्ट कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं, वैसे भी आप कर सकते हो। इसके बाद है फ्री फॉर्म जो है free transform tool. Free transform tool का उपयोग क्या होता है, अभी हम साइज़ घटाना बढ़ाना देख रहे थे कि नहीं, किसके माध्यम से, ये Pick Tool के माध्यम से। अभी हम यूज़ करेंगे किसका, फ्री ट्रांसफॉर्म का। तो फ्री ट्रांसफॉर्म जैसे आपने सेलेक्ट करे ऊपर आपके सामने कुछ ऑप्शन डिस्प्ले हो गए। देखिए यहाँ पे ऑप्शन डिस्प्ले हो गए। तो ये पहला वाला तो दिख रहा है रोटेशन टूल। तो जैसे आप इसको, जैसे मान लो इसको कलर कर देते हो और रोटेट करोगे, देखिए इस प्रकार से रोटेशन जो है ये करने का काम करता है, ठीक है। फिर रोटेट करने के साथ साथ आप जो है इसमें कुछ आकृति बनाना चाहते हैं तो आप जो है रोटेट करने के साथ साथ राइट बटन दबा दीजिए, मतलब माउस की राइट बटन दबाओगे तो देखिए जो है डबल बन चुके हैं। तो इस प्रकार से भी आप कर सकते हैं। कैसे करें हमने ये, मान लो आप इसका साइज़ घटा देते हैं, जैसे हम जो है नेक्स्ट ऑप्शन पर चलते हैं, मिरर बनाने के लिए काम करता है, इसका ज़्यादा उपयोग नहीं होता। ये वाला देखते हैं तीसरे नंबर का, तो इससे क्या होता है देखिए ऊपर तरफ करोगे साइज़ बढ़ेगा, इधर करोगे विड्थ बढ़ेगी। देखिए इस प्रकार से आप जो है ये देखिए इस प्रकार से ऐसे आप जो है विड्थ घटा और बढ़ा सकते हैं। चलिए मैं इसको जो है इस प्रकार से ये कर देता हूँ, ठीक है, ये कर दिए और यहाँ से हम कर देते हैं कलर चेंज। उसके बाद हम जो है इसको इस प्रकार से देखिए ये जो है ऐसे हम जो है और राइट क्लिक कर देते हैं। देखिए राइट क्लिक करोगे तो फिर से जो है क्या बन गया है, डुप्लीकेट हो गया। तो डुप्लीकेट करना जब आप काम करते हो फ्री फॉर्म ट्रांसफॉर्म से, फ्री ट्रांसफॉर्म से तो ऑटोमेटिक आपको राइट क्लिक कर देना है, मतलब अपने राइट बटन को क्लिक कर देना माउस की, और ये डुप्लीकेट हो जाएगा। इसके बाद ये भी जो होता है आपका देखिए ये शेप जो है देखिए इस प्रकार से शेप चेंज करने का काम करता है। तो वो ज़्यादातर यूज़ तो हमारा Pick Tool आता है, पर इनका उपयोग आप देख लेना एक बार उपयोग करके, तो आपको ये जो है क्लियरिटी यहाँ पे हो जाएगी। तो हमने यहाँ पे कितनी चीज़ें देखे हैं, तीन चीज़ें। तीन चीज़ें मतलब Pick Tool को ही सब प्रकार हो गए। एक तो मेन Pick Tool हो गया, दूसरा आपका Free Hand Pick Tool हो गया, तीसरा आपका फ्री ट्रांसफॉर्म हो गया। I hope आपको ये चीज़ें समझ में आई होगी। आगे हम जो है एक एक करके सारे टूल्स को यहाँ पे डिस्कस करेंगे।